आप देख रहे हैं फर्स्ट ट्रेक समाचार पत्र का सोशल मीडिया बुलेटिन रेजिस्टेशन नम्मर आर ए जे एच आई एन अवलेक दो हजार दस अवलेक तेतिस नौसव पंद्रे कांग्रेश की माया सर्मा बनी नगरपरसद धौलपुर की उप्षभापती कल रववार को नगरपरसद धौलपुर के सवापती पद की चुना प्रक्रिया पूर्ण होने के बाद आज सौंबार को नगरपरसद धौलपुर के उप्षभापती की निर्वाचन प्रक्रिया हुई जिसमें कॉंग्रेश की माया सर्मा नगरपसद धौलपूर की उपशवापती चुनी गई माया सर्मा ने दो मतों से बिजैसरी हांशिल की है अत्रिक्त जिला कलेक्टर नरिंद कुमार बर्मा ने बताया के कॉंग्रेश की माया सर्मा को 31 वोट तथा निर्दली भाजपा समर्पित को कुशर्मा को 29 वोट मिले इस पर माया सर्मा को दो मत से बिजैगोशित किया गया आपको बताने के रविवार को कॉंग्रेस समर्थेत निर्दली उम्मीदवार खुश्बूश रिंग नगरपसद धौलपुर की सभापती चुने गई थी इसके बाद आज उपशभापती की कुर्शी भी कॉंग्रेस के ही पाले में आई है कॉंग्रेस पार्टी ने मुझे टिकेट दिया है मैं चीट कहिए मैं आप सबसे तखनात हूँ राज निर्वाजनायू के निर्दारित कारेकरम के अनुसार आज धौलपुर नगर परिशद को सभापती चुनाओ के लिए सुबह 10 बजे से नॉमिनेशन की परकरिया थी और तीन नॉमिनेशन इसमें आये थे दो बज़े तक एक विड्रोल हुआ राइस खान का इसके बाद धाई बज़े से काउंटिंग हुई काउंटिंग में माया माया देवी को 31 माया जी को 31 वोट मिले हैं और उनके निकरतर पृति दोंदी कुपकु शर्मा उनको 29 वोट मिले हैं इसी प्रकार से बाड़ी नगर पालिगा के उपादेक्ष पत्के लिए अहमत जमा इसके अलावा राजाखेडा में दो के नाम इसमें भारती और दुशाषिन जिसमें भारती भारती को 22 वोट मिले हैं और वो भी जेए लिए समस परशाषिन की टीम को समस पुलिस की टीम को हमारे समस मेडिया बंदों को और समस ताम नातिक जनों को जिनने बिलकुर शांती पूर कालून वेवस्ता रखी है और यह जो फ्री फैर विदाउट फैर विदाउट फियर जो चुनाओ यहां दोर्पुर में संपादी तो ह पुरा जिला परशाषिन जिला निर्वाचन अधिकारी की तरस में बहुत बहुत आपाद है तो धन्यकुर बाड़ी में चुनाब मैदान छोड़ भागी भाजपा कॉंग्रेस के अहमा जमा बने निर्परोध बाइस शेर्मेन नगरपाल का बाड़ी में कल भाजपा चेर्मेन का चुनाब हार गई इसके बाद आज भाजपा बाड़ी में चुनाबी मैदान ही छोड़ कर भाग गई और उसने बाइस शेर्मेन के पद के लिए आज अपना प्रत्यासी ही चुनाब मैदान में नहीं उतारा जिस से एहमद जमाखान निर्बूर वाइस चेर्मेन चुने गए वाइस चेर्मेन के चुनाप को लेकर बाड़ी में निर्बाचन अधिकारी रादेशिया मीडा की शमक्ष आज सुभह 10 बजे से 11 बजे तक नामंकन दाखिल करने थे जिसमें कॉंग्रेस पालिटी की ओर से मात्र एक आबेदन पारशाद एहमद जमाखान की ओर से प्रस्तुत किया गया वहीं भाजबा की ओर से किसी ने नामंकन दाखिल नहीं किया इस पर नगरपाल का बाड़ी के वाइस चेर्मेन पद पर एहमद जमाखान का निर्बूर निर्बाचन हुआ जिसकी ओपचारिक घोषणा दो पहर दो बजे निर्बाचन अधिकारी रादेशिया मीना द्वारा की गई इसके बाड़ निर्बूर निर्बाचित वाइस चेर्मेन एहमद जमाखान नगरपाल का के संबूर रिसोर्ट मेरेज हम पहुँचे जहां बिधाय गिर्राज शिंग बलेंगा सहित अन आपको बता दे हैं कि एहमद जमाखा बाड़ नंबर तीन से पारसद पद पर भी निर्बूर निर्बाचन हुए थे निर्बूर निर्बाचन से एहमद जमाखा के समथोकों हुए मिलने जुल्ले वालों में खुशी का महावल है और बदाई देने वालों का सिलसला बना चियर्मेन कमलिस जाटव जिला कॉंग्रेस कमेटी के महामंत्री मुस्ताक एहमद चियर्मेन प्रतनिदी होतम शिंग जाटव पारशद राजकुमार भारदवाज नजीर खान मानवा दिखार प्रकुष्ट के पूरु बाड़ी नगर अध्यस मलिक जावेद खान पारशद जिबरान, आबिद अली खान, आईशा बेगम, पूर पारशद जुबेर एहमद, रिजबान एहमद, पारशद प्रतनिदी राजबी जाटव, नाशिर खान, सहित काफी संक्या में लोग उपस्तित रहे मैं मजमाः बाड़ नमबर तीन से निर्वूद पारशद और आज युकर निर्वूद उपादगच बाड़ी की चुना गया हूँ, जो बाड़ी के गरदा सिंग मलिक जी एमेली साब के प्रियास से और बाड़ी की जंता से, जिनने में बहुती प्यार और उस सम्मान से ब उसके बारे बात चत्ता पूच्छा रहा है, जाने के लिए कोशी बीजेपी के पास बच्छा तो है, नहीं, रहे हर यह जेगा यह लोग आ रहे हैं, और भागे बाद में इनका प्रिशा दर्च्च के अदा है कि हुझती है, उनका पता इनीए कि वह क्या भूनते क्या किया कांग्रेस की भारती बनी राया खेडा की बाइस चीर्मेन नगरपल का राया खेडा में आज बाइस चीर्मेन के लिए मतदान हुआ जिसमें रिटर्निंग अधिकारी ब्रजिस कुमार मंगल की मौजूदगी में चुना प्रगरिया संपन कराई गई वाइस चीर्मेन पद के लिए भाजपा की और शेव वार्ड नमबर 15 के पारसद दुशाशन कुश्वा और कॉंग्रेस की और शेव वार्ड नमबर 25 की पारसद भारती प्रत्याशी रही जिसे लेकर पुलिस की मौजूदगी में मतदान प्रगरिया पूर्ड कराई गई मतदान के दौरान दोनों ही पारटियों की और से सभी पारसदों को बड़ी सुरक्षा विवस्ता के साथ नगरपाल का लाया गया इसके बाद मत गड़ना हुई जिसमें कॉंग्रेस की भारती को 35 मतों में से 22 मत मिले और भाजपा के दोशासन को मात्र 13 मत ही मिल सके इस पर भारती को 9 मतों से बिजाई घोसित किया गया सरकार के दो बर्ष पूर्ण होने पर मंगलवार को जैपो शेद दो मंत्री आएंगे धौलपूर्ग राज सरकार के दो बर्ष पूर्ण होने के उपलक्ष में धौलपूर्ग में आईजित होने वाले समहरों में भाग लेने के लिए दो राजमंत्री धौलपूर आ रहे हैं दोहलपूर जिला कलेक्टर राकिश कुमार जैजवाल ने बताया कि राजमंत्री महिला एवं बालविकाश विभाग स्वतंत्र प्रभाव जन अभियोग निराकर्ण मम्ता भूपेश तता राजमंत्री ग्रेह रच्चा एवं नागरिक सुरक्षा क्रशी पसुपालन एवं म पत्स विभाग भजनलाल जाटव 22 दिसम्बर मंगलवार को साइप पांच वजे धौल पूर पहुंच कर रात्त्री विश्राम करेंगे उन्होंने बताया कि 23 दिसम्बर को जिले में आईजेत होने वाले शमहारों में भाग लेंगे एवं विभेन योजनाओं की समिक्षा क करेंगे तथा 23 दिसम्बर को दोपहर एक वजे भरतपूर के लिए प्रस्तान करेंगे उन्होंने बताया कि राजमंत्री ममता भूपेश के ब्रहमण कारकरम के दौरान प्रोटोकॉल अधिकारी ओपकंडा अधिकारी सर्मत्रा वाडी एवं धौलपूर को तथा राजमंत् सरम एवं रैस्टोरेंट्स यहां ठैरने की आराम दायक शुविधा उपलब्द है लिफ्ट रैस्टोरेंट एसी लाइट जाने पर जनरेटर की शुविधा वाई-फ़ाई इंटरकॉम फोन की शुविधा उपलब्द है डिलेक्स एवं सुपर डिलेक्स रूम सस्ती कीमत तीन सो से लेकर तीन हजार तक की रूम उपलब्ध अच्छी रूम सर्वेस की गारंटी इसके अलावा हमारे यहां शगाई गोद भराई साधी जनमदिन की पाइटी किट्टी पाइटी प्रोफेशनल मीटिंग करने की सुभिधा उपलब्ध एक बार जरूर पदार है फोटल सुंदरम एंड रेस्टोरेंट रेलवे स्टेशन के पास धौलपूर प्रोप्राइटर हाकिम सिंग मोबाइल नंबर 94-23-84-12 फोलपूर में ही खरीद है पीटर इंग्लेंड लिवाइस सहित अन्निक नामी कंपनियों के सुंदर एवं ब्रांडेड कपड़े दूले के लिए कपड़ों का स्पेशल कलेक्शन हमारे यहां पेंट, शर्ट, जैकेट, विलेजर, कोट, टाई, स्वेटर एवं बच्चों की सभी तरह के कपड़े मिलते हैं सर्दी के लिए गर्म कपड़ों का भी इस्पेशल कलेक्शन, उचित कीमत में खरीदें एक से बढ़कर एक सुंदर सर्ट, हम देते हैं कंपनी की गारंटी, कपड़ों की कीमत की गारंटी और कपड़ा पसंद आने की गारंटी, एक वार देखने जरूर पदा रहे, टी स्क धौलपुर सहर की कई कोलॉनियों में वे कई गाओं में मंगलवार को धाई गंटी बंद रहेगी बिजली, 220 केवी जयेसएzd धौलपुर पर रखरखाव एबर मरमत कार होने के कारण 22 दिसमबर मंगलवार को धाई गंटी बंद रहेगी बिजली, बेदुत निगम अयुद्या कुंज, मनोहर व्यार कॉलोनी एवं मदवन कॉलोनी, फीड़ नमबर 3 के भोगीराम कॉलोनी, फीड़ नमबर 4 के गुरद्वारा रोड एवं जला अस्पताल, फीड़ नमबर 5 के चाबनी, नवोदे, केसरवाग, पॉलिटेक ने महाविध्याले एवं हिनोता का पुरा तथा फीड़ नमबर 6 के पचगाउं, आदर्शनगर, रून्द, एबं भागिरत पुरा चेत्रों की बिजली, 22 दिसम्बर को प्राते 9 बजे से 11.30 बजे तक बंद रहेगी धौलपुर में 24 दिसम्बर को लगेगा एक दिवशिया ऑनलाइन रोजगार मेला जिला रोजगार का रियाला दौलपुर द्वारा एक दिवशिया ऑनलाइन रोजगार मेले का आयोजन 24 दिसम्बर को किया जाएगा जिला रोजगार राधिकारी रगवीर शिंग मीडा ने बताया कि मेले में भाग लेने के इच्छुक बेरोजगार युवाओं को NCS पोर्टल पर राइस्टेशन कराना होगा राइस्टेशन कराते समय किसी प्रकार की समस्या के लिए टोल फ्री नंबर 1800-421-5154 पर समपर किया जा सकता है उन्होंने बताया कि 24 दिसम्बर को इच्छुक बेरोजगार युवा बिबाग की साइट पर जाकर ओनलाइन जॉब फियर में भाग ले सकते हैं कलक्टेड में जिले की प्रभारी सचिपने ली अद्यकारियों की समिक्छा भैठक उच्छुए तकणीकी सिच्छा सचिप तथा धौल फूर जिले की प्रभारी सचिप सुची सर्माह ने सौंबार को जला कलेक्टिर सवागार में समिक्षा बैठक ली बैठक में उन्होंने राज सरकार के दो बर्स के कारकाल की समिक्षा करते हुए कहा कि धौलपुर जलेने राज में कई कारें में प्रथम इस्तान प्राफ्त कर उलेखनी प्रगती की है उन्होंने चकेसा एवं स्वास्ते, क्रशी सारबजने के निर्मान, विद्धोत, जल्दाई, सिच्छा, रसद, सामाजी का अधिकारता, महिला एवं बालविकास, रीको, जलाव अधियो केंद्र आदी समझत बिबागी अधिकारियों को संबोदेत करते हुए कहा कि अधिकार प्रवारी इस प्रकार से काम करें कि आम जन को सरकार की योजनाओं का लाप बास्तिव के रूप से जरूरत मन तक पहुंच सके। बिबागी योजना की विस्तार से जानकारी देते हुए कहा कि जला प्रगती की ओर अग्रसर है। अधिकारता विवार रामरज मीडा तथा अपनिदेशक महला एवं बाल विकार्ष भूपेस गर्ग सहत अन्य अधिकारी मौझुद रहे। तीन सुत्री मागों को लेकर पटवारियों ने सहर में निकाली मूख रेली। राज्तान पटवार संग के बेनर तले आज धौलपुर जिले भर के पटवारियों ने सहर में मूख रेली निकाली। इसके बाद सभी पटवारी कलेक्टेट पहुचे जहां प्रधान मंतरी के नाम जला कलेक्टर राकिश क्मार जैस्वाल को तीन सुत्री मांगों को लेकर ग्यापन सौपा। ग्यापन में पटवारियों ने पटवारी की बेतन बिसंगती सोधार के लिए पूर्म में हुए समझोते एब पटवारी के कारकी बहो आयामी राजश्व प्रशासने तकनीकी प्रगती के मद नजर रखते हुए ग्रेट पर 3600 करने एसीपी योजना के अंतरगत 9, 18, 27 बर्श की सेवा अबदी के इस्तान पर 7, 14, 21, 28, 32 की सेवा अबदी पूर करने पर चेहनित बेतनमान को लाब देते हुए पदोनती पद का बेतनमान देने की मांग की साथी संगठन के साथ पूर में हुए सफी समझों तो एवं संगठन द्वारा समय समय पर प्रेशित ग्यापनों का निस्तार करने की मांग की है साथी पटवारियों ने चेताबनी दी है कि यद सरकार ने उनकी मांगे नहीं मानी तो 9 जनवरी 2021 को सामलिया चित्तोर गड़ में उंग राम दोलन किया जाएगा ग्यापन देने बालों में जला अध्यच राम निवाष, गेंदालाल त्यागी, हरवेंदर शिंग्वीना, गजेंदर, प्रयाग राजमीडा, विद्याराम, संदीप सर्मा, आदि धौलपूर जिले के पटवारी सामिल है उसमें से दो-तीन बिंदू को छोड़ कर अभी तक किसी बिंदू पर कोई भी सरक्वार द्वारा कोई भी एक्शन नहीं लिया गया है तो पटवार संग ने प्रदेश माफसमती का आयोजन किया और उसमें सत्याग्रह के रूप तरीके से रफ्वाल राजस्तान में आंदो अभी मांग पत्र है उसमें और यह ही है बता के साथ चौदा एक्टीस अठाइस और बत्तीस के इसाब से हमें से बाटा जाए यह हमारी में जो 36 ग्रेट पर और इसके उपर आज हमने एक मुख रेली आयोजन किया है जिसका में उद्धिस सरकार का द्याना करशन है ती सरकार हमारी होगा हमारी मांगों के उपर द्यान नाम क्या आपका? देव ब्रत मिना दीपाबली और नव बर्ष के शोवपचर पर बिशेश शूट का लाव उठाए फरनीचर पसंद आने की भी गारंटी कोर्फोम गद्दे के डिस्ट्यूविटर कोर्फोम के गद्दे पर भी भारी दिस्काउंट कोई भी पुराने गद्दे लाओ और नए गद्दे ले जाओ तथा साथ में निच्चत उपहार भी पाओ पताव फरन्ट लाइन होम फरनीचर शोरूम बैल्यू प्लस बिल्डिंग 132 के भी बिजली घर के सामने बाडी रोड धॉलपूर प्रोपराइटर आकाश अक्रबाल मोबाइल नमबर 8239231147 एक इंजेक्शन द्वारा बबासीर जड़ से खत्म काश निकलना भगंदर फिशर पर स्थाई उपचार लेजर एवं शार सल्ले द्वारा शिवेर प्रतेक महा की नौ एवं बीस तारीख को रतनशांती गेट हाउस स्टेशन रोड थॉलपूर डॉक्टर एकिये स्टार्टोर मुंबाई एमडी शलितंत मोबाइल नमबर 70000-25503-9165741677 मौर्निंग बॉक पर गई महलाओं को अग्यात बाहन ने मारी टक्कर दो घायल वसेड़ी में मौर्निंग बॉक पर गई महलाओं को एक तेज रफस्तार अग्यात बाहन ने टक्कर मार दी जिससे दो महला गंबी रुप्ष गायल हो गई वहीं एक महला हुए एक बालक बाल बल बच गया गटना बसेडी के बयाना मोड के समीब की बताई जा रही है गटना की जानकारी लगते ही मौर्निंग बॉक पर गए अन्ने लोग मौके पर पहुँच गए तता इसकी सूचना घायल महलाओं की परजनों को दी इसके बाद घायल महलाओं को एक स्याट एम्बूलेंस की मदद से बसेडी सीएस सी पहुचाए गया जहां से गंबीर हालत होने पर उन्हें रेफर कर दिया गया गटना की तुरंत बाद अग्यात बाहन चालक मौके से फरार हो गया फिलहाल अग्यात बाहन के बारे में कोई भी जानकारी नहीं लग सकी है जवाहर नबोदे स्कूल दहौलपूर में प्रवेस आबिदन की अंतिमतिती बढ़ाई गई है इसकूल प्राचारे डाक्टर केस बगिल ने बताया कि कच्छा 6 वी में प्रवेस परिच्छा 2021 की ऑनलाइन फार्म भरे जाने की अंतिमतिती 15 दिशंबर से बढ़ाकर 29 दिशंबर 2020 कर दी गई है उन्होंने बताया कि आबिदन फार्म केवल ऑनलाइन ही बढ़े जाएंगे ओनलाइन फार्म में इमेत्र अथवा कॉमन सर्विस सेंटर के माध्यम से निशुल को भरे जा सकते हैं 10 सूत्री मागों को लेकर सिक्छक संग ने दिया ग्यापन सिक्छक संग यवाके प्रांती आवान पर करम चारियों ने सरकार के प्रती प्रतिप्रतसन कर्शोपे गए ग्यापन को लेकर प्लॉक अद्धिश विजए बिलोनिया ने बताया कि सरकार करम कार्म चारियों के प्रति अत्य सम्वेतन शील रुख अपना रही है पुरानी पेंसन लागू हों, लंबित बेतन सिग्र जारी हों, 33 रेड़ी सिख्षकों के ट्रांसपर किये जाएं, इसमाईल कारिकरम को बंद किया जाए, आदी मांगों पर सरकार के द्वारा अमल नहीं किया जा रहा है दस सूत्री मांगें अभी तक लंबित हैं, इसके विरोध में ग्यापन दिया गया है, ग्यापन देने वालों में ब्लोक अध्यच, सेलेंदर कुमार, प्रत्वी राज, मनोज कुमार, लोकेंदर, अनेल, लाखन सिंग, आदी सिक्षक सामिल है धौलपुर में भब श्वागत के बाद किसान यात्रा दिल्ली रवाना, प्रख्यात गांधी वादी बिचारक एवं महात्मा गंधी अंतरराष्टी अस्थांती अहिंसा संस्तान मदुरई के प्रबंद संचालक पीवी राम गोपाल की अगवाई में धौलपुर आई किसा पद यात्रा भब श्वागत के बाद दिल्ली के लिए रवाना हो गई, यात्रा में सामिल किशानों ने रात्री बिच्च्रां भी धौलपुर में ही किया था, शुबह भब श्वागत के बाद यात्रा को दिल्ली रवाना किया गया, गांधी जीवन दर्शन स्रम्ती धौल पूरपुर के संयोजक धर्बेंदर सर्मा ने सभी पद यात्रियों की होसला आपजाई करते हुए कहा कि सारे देश में किसान गांधिवादी पीवी राम गोपाल के नेतरत्मय काले कानून को बापस करने की लड़ाई लड़ाएंगे और जब तक केंद्र सरकार काला कानून नहीं लेती तब तक हम चैन से नहीं बैठेगे। अब घर और सड़क बनाना हुआ आसाद। वह भी 25% रुपए एवं समय की बचत के साथ। क्योंकि धौलपुर में पहली बार शुरू हो गया है अंतर राष्टिय इस्तर का केला देवी रेडी मेक एवं फ्लाइएस बिक्ट्स तसा इंटर लॉकिंग टाइल्स के निर्मात धौलपुर जिले में 50-60 किलोमीटर तक कंक्रीट करने की फूड बिवस्ता। सभी प्रकार की ग्रेड तक आटोमेटिक कंट्रोल से कंक्रीट बनाने की बिवस्ता। आटोमेटिक कंप्यूटर कंट्रोल से एक जैसी क्वालिटी, कच्चे माल की ना के बराबर बरवादी, मकान और सड़क के निर्माण के समय अत्रिक्त जगे की आवश्यक्ता नहीं, लाने वे ले जाने में 10% तक सीमेंट की बचत, साइट पर बिजली वे लेबर की निगरा या धौलपूर, प्रॉपराइटर मनीज कुमार सिंगल, मॉबाइल नंबर 9549891824 वे भी आपकी पसंद के डिजाइन में त्यार करके, हमारे यहां सागबान, सीसम, साल एबं अन्य कीमती लकडी से फन्नीचर त्यार किया जाता है, इसलिए मजबूत सुंदर टिकाव और आकर्सक फन्नीचर लेने के लिए एक बार सेवा का मौका अवश्य दें, पता दाव देयाल सास्त्री वा गोविल्थ सर्मा, पहडी वालों की दुकान, ब्रज मादव फन्नीचर हाउस, राजाखेडा बाईपास, धोलपूर पूर। सरपंच बेदप्रकाश शौनी ने कहा कि ग्राम पंचायत को स्वक्ष बनाना हमारी प्राथ्मिकता है, जिसके लिए NGO का सहयोग काफी सरहनी है। सरपंच ने ग्राम पंचायत के लोगों से आवाहन किया है कि सभी लोग अपने घर तथा आसपास को साफ सोधरा रख कर ग्र प्राक्रम में NGO प्रभारी हरियों त्यागी सहेत सरपंच बेदप्रकाश सौनी नीरज ब्यास खोंप्रकाश जगदीज प्रसाद राघव शिंग नंदराम पत्रकार रिंकु गुदैनिया आदी उपच्थत रहे। बटेश वर कला के ग्रामीडों ने HDM से की सारपजन कुवे से अतकमड हटबाने की मांग। दबंग लोगों ने अतकमड कर लिया है। उन्होंने पुवे में जवरन समर्शिवल डाल रखी है जिससे कुवे का पानी सूप गया है। वहीं दबंग लोग गाउं के लोगों को पुवे से पानी नहीं भरने देती हैं। जिससे ग्रामीड परेशान हैं। ग्रामीडों ने HDM से सरकारी सार्वजन कुवे से अतकमड हटबाने की मांग की है। ग्यापन देने बालों में रमेश चंद, राजकुमार, घमंडी, निर्मल, धुर्बकुमार, पप्पू, कॉमल प्रजापती, राजबीर, आदी सामिल हैं। जागरुकता सत्र में ग्रामीडों को बताए बच्चत वए निवेश के तरीके। राया खेडा इलाके की ग्राम पंचाए देब घेरा में CSE द्वारा ग्रामीड निवेशक जागरुकता सत्र का आयजन किया गया। इस अवसर पर SBI वेंक राजा खेडा की साखा प्रबंदक विश्नु कुमार ने कहा के ग्रामीड बैंक खाते में रकम जमा कर बचत कर सकते हैं। ग्रामीडों को डिजीटल बैंकिंग के उपयोग लाव और साबधानियों के बारे में बताया। CSE संचालक स्रीकांत उदैनिया ने ग्रामीडों को साइबर ठगों से बचने के लिए अपने डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, OTP, पाशवर्ड, CBV की जानकारी देने के लिए जागुर किया। सरपंच प्रतनेदी नियाहल सिंग ने ग्रामीडों को सरकारी योजनाओं का लाब लेने का आवण किया। सत्र में बारे प्रधान मंत्री सुरच्छा वीमा योजना, एक जीवन जोती वीमा योजना, दो बैंक खाते, एक प्रधान मंत्री सिरम योगी मानधन योजना में नमंकर की गए।